जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देवराधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल। ओम श्री मन महागणाधिपते नमः। कई बार हम देखते हैं कि एक स्त्री को अलग अलग जगह शरीर में दर्द होता है। कभी कमर में दर्द होता है, कभी पीठ में दर्द होता है, कभी हाथ पैरों में दर्द होता है, कभी कंधे दर्द होते हैं। तो वो ज़िंदगी भर पेन किलर खाते रहती है और उसका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है। और अमावस पूर्णिमा पर तो विशेष तौर से शारीरिक तकलीफ़ होती, कुछ नहीं कर सकती वो। ऐसा अधिकतर स्त्री के साथ में ही होता है। मेडिकल इन्वेस्टिगेशन कराते उनके घर वाले, पर उसमें कुछ नहीं आता है। तो इसके पीछे क्या कारण होता है? आज हम इस रहस्य से पर्दा उठाते हैं। परंतु आए, कुछ भी ज्ञान प्राप्त करें, उसके पहले ईश्वर को नमन करना चाहिए, ईश्वर को प्रणाम करना चाहिए, ईश्वर को धन्यवाद देना चाहिए कि हे ईश्वर, तूने हमें आँखों से अच्छा रखा, कानों से अच्छा रखा, हाथ पैर से अच्छा रखा, शरीर अच्छा दिया, दिल दिमाग भी अच्छा दिया, तेरा बारंबार बारंबार धन्यवाद है। नमो नमः नमो नमः नमो नमः। तो आइए पहले ईश्वर को याद कर लेते हैं। कोई जल्दबाजी नहीं है, ज्ञान प्राप्त करने के लिए अच्छे से ज्ञान प्राप्त करना चाहिए, शांति से ज्ञान प्राप्त करना चाहिए और समर्पण भाव से ज्ञान प्राप्त करने पर गुरु की कृपा भी प्राप्त होती है। सीना ठोक करके ज्ञान प्राप्त नहीं किया जाता है, झुक करके ही ज्ञान प्राप्त होता है। तो आइए भगवान के सामने हम सब प्रणाम करें, झुके। ओम श्रीमन महागणाधिपते नमः, ओम उमा महेश्वराभ्यो नमः, ओम शची पुरंदराभ्यो नमः, ओम वाणी हिरण्यगर्भाभ्यो नमः, ओम लक्ष्मी नारायणाभ्यो नमः, ओम कुल देवताभ्यो नमः, ओम इष्ट देवताभ्यो नमः, ओम ग्राम देवताभ्यो नमः, ओम स्थान देवताभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो तीर्थेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो ऋषिभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो सिद्धाय नमः, ओम नवग्रह देवताभ्यो नमः, ओम वास्तु देवताभ्यो नमः, ओम गुरुभ्यो नमः, ओम मातपितचरण कमलेभ्यो नमः, ओम सर्वेभ्यो पितृभ्यो नमः, ओम चतुष्षष्टि योगिनी देवेभ्यो नमः, ओम षोडश देवेभ्यो नमः। ॐ सप्तखत मातृका देवेभ्यो नमः। ॐ सप्तसागरेभ्यो नमः। ॐ सप्तऋषिभ्यो नमः। ॐ सप्तनदीभ्यो नमः। ॐ छं क्षेत्रपालाय नमः। ॐ बं भैरवाय नमः। ॐ क्लीं कालिकाय नमः। ॐ क्लीं कृष्णाय नमः। ॐ हम हनुमते नमः। इस प्रकार से आपको ये बत्तीस नाम लेकर के फिर प्रारंभ करें। जैसा कि पूर्व में बताया जा चुका है कि किसी स्त्री के शरीर में पिछले जन्म के कर्म और पूजा पाठ के अनुसार कोई शक्ति उसके साथ जुड़ जाती है तो वह शक्ति शरीर में पवन के रूप में आने का काम करती है। पर बहुत से मनुष्यों को यह अच्छा नहीं लगता कि उनके घर की बहन बेटी के ऊपर इस प्रकार की कोई अदृश्य शक्ति आए। तो वह मनुष्य उस लड़की को लेकर के किसी तांत्रिक के पास, भोपा के पास, गुनिया के पास चले जाते हैं और वह तांत्रिक उस लड़की के शरीर में उस शक्ति को नहीं आने देता है और बोल देता कि मैंने शक्ति का बंधन कर दिया है, जबकि वो झूठ बोलता है। अब आप कहेंगे, सब झूठ कैसे हुआ? शक, मैंने कहा है कि शक्ति का बंधन कभी नहीं होता है, बंधन होता है शरीर का, तो वो शरीर में नहीं आने देता है। इसके लिए अपने मंत्रों के माध्यम से वह शरीर को बाँध देता है। जिस जिस जगह बांधता है, जैसे हाथ में, पैरों में, गर्दन में, पीठ में, जहाँ जहाँ से उस अदृश्य रूप से मंत्र बोल करके शरीर को बांधने का काम करता है, उस शरीर के, उस लड़की के शरीर में भी उस उस जगह ही ज़्यादातर कष्ट की प्राप्ति होती है। और अमावस्या के दिन तो ये जितनी भी शक्तियाँ होती है, ये सब स्नान करने के लिए पवित्र नदियों में जाती है। परंतु जब जिसका बंधन हो जाता है, यानी उस जिस मनुष्य का बंधन हो जाता है, वह नहीं जाता है। और उसके नहीं जाने की वजह से ही वो जो शक्ति आई थी पहले, सबसे पहले, वह अपना पिंडदान, तर्पण, जप तप करके चली जाती है। पूर्ण रूप से उसको लाभ नहीं मिलता है। अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि यदि किसी स्त्री के शरीर में कोई ऊपरी बाधा, तंत्र बाधा, काला जादू के माध्यम से यदि कोई देवी शक्ति आती हो तो उसे बिल्कुल भी नहीं रोकना चाहिए।
क्योंकि शरीर पर आने वाली शक्ति का बंधन हो जाता है, ये ऐसा नहीं होता है, अपने शरीर का बंधन होता है, शक्ति का नहीं होता है। इससे शरीर में बीमारियाँ आ जाती है, हाथ पैर टूटते हैं, दर्द रहने लगता है, झूठ भी बोलने लगते हैं, झूठा वचन देने लगती है वह शक्ति। और कई बार तो मेडिकल इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट में कुछ भी प्राप्त नहीं होता है, इसका साइड इफ़ेक्ट होता है। नवरात्रि में भी शरीर ठीक नहीं रहता है, कुछ न कुछ तकलीफ़ अवश्य बनी रहती है। तो यदि शक्ति का बंधन हो जाता है तो तो फिर कभी नहीं आ सकती, वो चोला छोड़ देती है। इसलिए शरीर में पवन के रूप में आने वाली किसी भी शक्ति को रोकना नहीं चाहिए, अन्यथा एक तो विवाह नहीं होगा, विवाह हो जाएगा तो बच्चे पैदा नहीं होंगे, विवाह बहुत देरी से होगा और उसको पूर्ण रूप से भोगना पड़ेगा। उसका शरीर का बंधन किया है तो शरीर का जहां जहां पे बंधन किया है वहां वहां पे उसको दर्द की उत्पत्ति होती है, विशेष तौर से किसी तीज त्योहार पर और अमावस्या पूर्णिमा पर। इसलिए किसी का भी शरीर का बंधन नहीं कराना है। शक्ति का बंधन होता ही नहीं है। ये लोगों ने गलत प्रचारित कर दिया कि हमने शक्ति का बंधन कर दिया है। शक्ति का बंधन नहीं होता है, शरीर का बंधन होता है, आत्मा का बंधन होता है। जय माता दी, जय माँ कामाख्या। कामाख्ये वरदे देवी नीलपर्वतवासिनी तम देवी जगत माता योनि मुद्रे नमस्तुते। कामाख्ये काम संपन्ने कामेश्वरी हर प्रिय काम नाम देही में नित्यम कामेश्वरी नमस्तुते।